Hello friends, I am professor Rakesh Aswani. Study tips channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम चैप्टर नंबर 5 Organising का पार्ट 8 कवर करने जा रहे हैं। तो रिमेनिंग पार्ट्स आप जरूर देखिएगा। हर एक टॉपिक के ऊपर मैंने अलग पार्ट बनाया हुआ ताकि आपको वीडियोस देखने में, समझने में आसानी हो। तो फ्रेंड्स, आज के इस पार्ट में हम क्या कवर करने वाले हैं, what is decentralization. बहुत लोगों को इसका मतलब नहीं पता होता है। इंटरव्यू में भी जब ये सवाल पूछते हैं तो लोग जवाब नहीं दे पाते। और मैं यकीन से कह सकता हूं जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, 88% लोगों को इसका मतलब नहीं पता है कि decentralization क्या होता है। तो रिक्वेस्ट है इस वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक ध्यान से देखिए। मैं आपको बहुत डिटेल में चीज़ें बताने जा रहा हूँ, वो भी कम समय के अंदर। तो आज हम सीखेंगे what is decentralization plus importance of decentralization, और लास्ट में हम कंपेरेटिव स्टडी करेंगे डेलीगेशन और decentralization में क्या फ़र्क होता है। दोनों सेम दिखते हैं लेकिन दोनों में फ़र्क है। क्या फ़र्क है ये हम डिस्कस करने वाले हैं आज ही। नोट्स आपके वीडियो में ही अवेलेबल है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको यहाँ वहाँ देखने की भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं what is decentralization. तो सबसे पहले हम देखेंगे introduction. Friends, centralisation and decentralisation के बारे में 14 प्रिंसिपल्स ऑफ management में आपने पढ़ा रहेगा। अगर नहीं पढ़ा है second chapter principles of management में हेनरी फेयोल के 14 प्रिंसिपल्स, तो पहले उस वीडियो को जरूर चेक कीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो 14 प्रिंसिपल्स ऑफ management जो है उसको जरूर चेक कीजिए। उसमें मैंने सेंट्रलाइजेशन और decentralization के बारे में बताया हुआ है। तो सेंट्रलाइजेशन क्या होता है? सारे डिसीजन जब एक ही अथॉरिटी लेती है, सारा डिसीजन मेकिंग पावर अगर टॉप मैनेजमेंट के पास है, जैसे घर के सारे डिसीजन पुराने जमाने में पप्पा ले रहे हैं, सारा डिसीजन मेकिंग पावर एक ही बंदे के हाथ में, तो वो सेंट्रलाइजेशन है। यानी मेन एक अथॉरिटी है जो डिसीजन ले रही है, बराबर है। समझाने के लिए एग्जाम्पल दिया तो पढ़ लेते हैं। Organisation in which decision making authority यानी decision making power lies with the top management are centralised organisation. अगर सबको सब पावर दे दिया तो वो होता है डिसेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन, सबको सब पावर। पढ़िए सेकंड पॉइंट वही है। Organizations in which such authority shared with lower levels, यही पावर हमने लोअर लेवल को भी दे दिया तो वो हो गया डिसेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन। तो आज हमारे टॉपिक का नाम decentralization है, यानी यहाँ पे पावर सबको दे दिए गए, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी लेवल्स हैं, आपको अपने हिसाब से काम करने का पावर दे दिया गया, that is decentralization. क्या होता है decentralization? थर्ड पॉइंट चेक कीजिए। Decentralization refers to dispersal of decision making power, यानी दे दिया, डिस्पर्सल यानी दे दिया, देना, giving of decision making power among middle and lower level managers. पहले सारे पावर्स किसके पास थे? टॉप लेवल के पास थे। अभी पावर दे दिए किसको? Middle level and lower level को। Decentralization refers to delegation of authority throughout all the levels of the organisation, यानी सबको सब पावर दे दिए गए, जितने भी लेवल्स हैं।
क्लियर है? बार बार वही बात बता रहा हूँ कि पावर सबको दे दिया गया है, लास्ट के दो पॉइंट्स भी वही है। Decision making authority shared with lower levels. When decisions taken by lower levels are important in an organization, जब लोअर लेवल के इंपॉर्टेंट लोअर लेवल मैनेजमेंट के लोग डिसीजन लेने लगे और वो भी इंपॉर्टेंट हो कंपनी के लिए, तो समझ जाने का वो ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है, डिसेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन है। क्लियर है दोस्तों? तो decentralization का मतलब यही है कि सबको सब पावर दे दिए। तो फ्रेंड्स क्या होना चाहिए, सेंट्रलाइजेशन या decentralization? आज के जमाने में ना 100% सेंट्रलाइजेशन होना चाहिए, ना 100% decentralization होना चाहिए, कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ होना चाहिए। जैसे आज भी आपके घर के इंपॉर्टेंट डिसीजंस मम्मी या पप्पा जो पावरफुल है वो लेता है, छोटे मोटे डिसीजंस आप ले सकते हो। कौन से कंपनी का इरेजर लेना है, कौन से कंपनी का पेन लेना है, ये आप डिसाइड कर सकते हो। उसके लिए मम्मी को तंग करने की, पप्पा से पूछने की जरूरत नहीं है, बराबर है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, पढ़ लीजिएगा, वही बात है जो अभी अभी मैंने आपको बताई। Complete centralization would imply concentration of all decision making function to the top management. अगर पूरा 100% सेंट्रलाइजेशन होगा तो सारा पावर किसके पास होगा, टॉप मैनेजमेंट के पास होगा, जो कि माइनस पॉइंट है। उसका उल्टा करें तो सेकंड पॉइंट पढ़िए, complete decentralization would imply the delegation of all decision making functions to the lower level management. सबको सब पावर दे दिया, एंड बोथ आर अनरियलिस्टिक, दोनों सही नहीं है, दोनों में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं आज के जमाने में। इसके लिए क्या होना चाहिए, लास्ट का लाइन पढ़िए, an organization can never be completely centralize और decentralize, यानी दोनों का मिक्सचर होना बहुत जरूरी है। इंपॉर्टेंट डिसीजंस टॉप लेवल लेंगे, रूटीन डिसीजन मेकिंग पावर किसको हम दे देंगे, लोअर लेवल्स को। क्लियर है? हेनरी फ्योल के बारे में आपने सुना रहेगा, उनका दिया हुआ डेफिनेशन देख लेते हैं। Everything which goes to increase the importance of subordinates, यानी सबॉर्डिनेट्स का अगर इंपॉर्टेंस बढ़ रहा है तो समझ जाने का decentralization है। हेनरी फ्योल क्या कर रहे हैं, अगर इंपॉर्टेंस महत्व बढ़ रहा है किसका, सबॉर्डिनेट का रोल बढ़ रहा है, उनको ज्यादा महत्व मिल रहा है, तो वो decentralization. Everything that goes to reduce is centralization. अब सबॉर्डिनेट का महत्व बढ़ेगा, यानी क्या कम हो रहा है, क्या रिड्यूस हो रहा है, सेंट्रलाइजेशन कम करेंगे तभी तो decentralization होगा ना। हम अपना पावर कम करेंगे तभी दूसरे को पावर मिलेगा। लुइस एलन क्या कहते हैं, decentralization रेफर टू सिस्टमेटिक एफर्ट है टू डेलीगेट, यानी हम पावर दे रहे हैं किसको, लोअर लेवल अथॉरिटी को, to the lowest level all authority except that which can be exercise at central point, यानी कुछ चीजें हम हमारे पास रखेंगे, बाकी ज्यादा पावर हम किसको दे देंगे, लोअर लेवल मैनेजमेंट को। क्लियर है? हर व्यक्ति की अपनी अपनी सोच होती है, आप जो चाहे डेफिनेशन लिख सकते हैं। Let us see the importance of decentralization. पहला point, develops initiative among subordinates, यानी मन लगा के काम करेंगे जो सबॉर्डिनेट्स है, क्योंकि हमने उनको पावर दे दिया, उनको फ्रीडम दे दिया, तुम तुम्हारे हिसाब से डिसीजन ले सकते हो। तो पहला पॉइंट वही है, decentralization allows freedom to lower level management to take their own decisions. It promotes a feeling of self confidence, उनका आत्मविश्वास बढ़ेगा, सेल्फ रिलायंस यानी भरोसा बढ़ेगा।
अमोंग देम, विश्वास बढ़ेगा, यानी सुपीरियर और सबॉर्डिनेट का रिलेशनशिप डेवलप होगा। जब पावर दिया जाता है लोअर लेवल को, थर्ड पॉइंट पड़ेगा, they learn to face new challenges. इंसान उससे बहुत कुछ सीखता है कि कैसे मैं चैलेंजेस को फेस करूंगा, कैसे मैं प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन फाइंड आउट करूंगा, तो ये उनको काम करने में हेल्प करता है। Decentralisation policy helps to identify those executives who are necessary potential to become dynamic leaders. Decentralisation ये पता चलता है कि फ्यूचर में कौन सही लीडर बन सकता है, कौन आगे चल के कंपनी को लीड कर सकता है, किसको हम प्रमोशन दे सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? Point number 2, develops managerial talent for future. अब क्या होगा, सबको पावर दिया गया है तो जो लोअर लेवल के मैनेजर्स हैं उनको एक मौका मिलेगा अपने आप को डेवलप करने का। अगर वो ऐसा कर पाते हैं, उनको एक्सपीरियंस लेने में आसानी होगी, अपने स्किल्स और नॉलेज को अपग्रेड करने में आसानी होगी, वो चैलेंजेस को फेस कर पाएंगे, सिचुएशन को फेस कर पाएंगे और अपना बेस्ट देने की कोशिश करेंगे। और डेलीगेशन, मैं थर्ड पॉइंट पढ़ रहा हूँ, delegations give them a chance to prove their talent and get ready for higher position. Yes, अगर आप कंपनी में अपना बेस्ट देते हो, अपना टैलेंट प्रूव करते हो, तो आपको फ्यूचर में प्रमोशन पे यानी हायर पोजीशन मिलने के मैक्सिमम चांसेस बढ़ जाते हैं। तो फ्यूचर में आप अपने टैलेंट को दिखा के आप हायर पोजीशंस को हासिल कर सकते हैं। तो it helps in pre identification of future managers, यानी ये हमें पहले ही बता देगा कि कौन सा व्यक्ति आगे बढ़ सकता है, कौन सा फ्यूचर में फ्यूचर में हाई लेवल पोस्ट पे बंदा जा सकता है, किसके अंदर वो रिक्वायर्ड टैलेंट है to deal with managerial problems. और ये सबके पास नहीं होता, कुछ ही लोगों के पास होता है। क्लियर है दोस्तों? Point number 3 is quick decision making. यहाँ पे हम फटाफट डिसीजन ले सकते हैं। कैसे दोस्तों? क्योंकि सबको सब पावर दे दिया गया तो यहाँ पे हम फटाफट डिसीजन ले सकते हैं, हमें ऊपर की लेवल्स के कंसर्न करने की, अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल है, आप पढ़ सकते हैं। Through centralization the authority of making decisions passed on to lower level management. Decisions are taken quickly and timely, यानी सही समय पे हम सही डिसीजन ले सकते हैं। No requirement of approval, second point में मैंने हाईलाइट किया हुआ है, हमें अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है, टॉप लेवल से हमें परमिशन की जरूरत नहीं है, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी हमें वो पावर दे दिया है। क्लियर है? Next, relief to top management, यानी टॉप मैनेजमेंट को रिलीफ मिलेगा, उनका टेंशन कम होगा, क्योंकि उन्होंने रूटीन मैटर्स का डिसीजन लेने का पावर किसको दे दिया गया है, सबॉर्डिनेट्स को, यानी लोअर लेवल को दे दिया गया है, दिया है वहां पे। Direct supervision by top level management decrease, अब उनको बार बार नजर रखने की जरूरत नहीं है, उन्होंने पावर दे दिया सबॉर्डिनेट्स को, वो लोग अपने हिसाब से काम करेंगे। उन्होंने पावर दे दिया गया सबॉर्डिनेट्स को, सबॉर्डिनेट्स अपने हिसाब से काम करेंगे, अपने लिमिट्स के हिसाब से काम करेंगे, क्योंकि आगे चल के उनको जवाब देना पड़ेगा, उनकी लिमिट्स किसने फिक्स किया, सुपीरियर्स ने। तभी टॉप मैनेजमेंट को ज़्यादा लोअर मैनेजमेंट के ऊपर नज़र रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रिपोर्ट्स आएंगे तो अपने आप सारे राज खुल जाएंगे। इतना ही नहीं, लास्ट पॉइंट आप उसमें पढ़ लीजिए, it provides freedom to top managers. अब टॉप मैनेजर्स फ्री हो गए क्योंकि उन्होंने रूटीन एक्टिविटीज़ के पावर्स किसको दे दिए, लोअर लेवल को दे दी। अब उनका टाइम बचेगा, टॉप मैनेजमेंट फ्री हो गए रूटीन एक्टिविटीज से, तो वो कॉन्सेंट्रेट कर पाएगी on more important work such as policy decision. यानी वो कंपनी को ग्रोथ करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए जो भी पॉलिसी डिसीजंस वो लेना चाहती है आसानी से ले पाएगी, क्योंकि अभी उनके पास सफिशिएंट टाइम होगा। Point number 5 is facilitates growth. Point number 5 is facilitates growth, यानी ये ग्रोथ में हेल्प करेगा। कैसे? Decentralization results in greater authority to lower level, यानी हमने लोअर लेवल मैनेजर्स को ज़्यादा पावर दे दिया, इससे इनका आपस में मैनेजर्स जो है इनका आपस में कंपटीशन का लेवल बढ़ेगा। हर बंदा इस रेस में आगे निकलने की कोशिश करेगा, हर बंदा अपने प्रूव, अपने आप को प्रूव करने की कोशिश करेगा। जब हर मैनेजर, हर बंदा अपना बेस्ट देने की कोशिश करेगा तो इससे कंपनी का ओवरऑल प्रोडक्टिविटी एंड एफिशिएंसी का लेवल बढ़ेगा, जिसकी वजह से कंपनी को अच्छे रिटर्न्स एंड अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। आगे चल के कंपनी इसको यूज कर सकती है for expansion, growth and expansion purpose. Clear है दोस्तों? Point number 6 is better control. Decentralization helps in analyzing and evaluating the performance of each and every department separately. Decentralization में क्या होता है, हर डिपार्टमेंट का हम परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं। तुमको जो हिसाब से पावर दिया था तुमने वो हिसाब से काम किया या नहीं, कौन से लेवल पे तुमने काम किया, तुमने क्या हिसाब से काम किया, हम सब चेक कर सकते हैं। तो यह है that the extent of achievement of each department, जो लेवल पे तुम गोल को अचीव करोगे, जो हिसाब से तुम ओवरऑल ऑब्जेक्टिव्स में कंट्रीब्यूट करोगे, वो हिसाब से चेक किया जाएगा कि तुमने तुम्हारा बेस्ट दिया या नहीं दिया। कंक्लूशन जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, इंस्पायर्ड ऑफ इट्स बेनिफिट्स, इसके कई सारे बेनिफिट्स हैं, फिर भी इसको कॉशन के साथ यूज करना चाहिए। क्यों? अगर हमने सबको सब पावर दे दिया और जो लोअर लेवल के लोग हैं वो अपने हिसाब से ही काम कर रहे हैं और वो कंपनी की ओर ध्यान नहीं दे रहे हैं, कंपनी के ऊपर बैठे हुए लोगों की बात नहीं मान रहे हैं, तो ये कंपनी के इंटरेस्ट के खिलाफ होगा, कॉन्ट्ररी होगा, ऑपोजिट होगा, जो कि माइनस पॉइंट है। तो जब भी हम किसी decentralization लाते हैं तो उसके में कॉशन यानी सोच समझ के decentralization लाना चाहिए। लास्ट पॉइंट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, आप पढ़ सकते हैं, decentralization must always be balance with centralization, यानी दोनों का होना बहुत जरूरी है। इंपॉर्टेंट मैटर्स जो है उसको सेंट्रलाइज करो, यानी इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग पावर किसके पास होना चाहिए, टॉप लेवल के पास। बाकी के डिसीजन मेकिंग पावर्स आप दे सकते हो किसको, लोअर लेवल्स को, ताकि बैलेंस बना रहे और सही समय पे टॉप लेवल मेजर डिसीजंस ले सके। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे इंपॉर्टेंस ऑफ decentralization के points with conclusion. Comparative view of delegation and decentralization, दोनों में क्या फर्क है इसके लिए ये कंपैरेटिव स्टडी मैं आपके सामने रख रहा हूं। दोनों लगभग सेम लगते हैं लेकिन थोड़ा फर्क है। डेलीगेशन इज कंपलसरी एक्ट, मतलब कंपलसरी हमें दूसरे को पावर देना पड़ता है ताकि वो बंदा वो काम कर सके।
डेलिब्रेशन याद रख, sorry, delegation is compulsory act, याद रखिएगा, ये एग्जाम में काम आएगा। डेलीगेशन कंपलसरी एक्ट है क्योंकि कंपलसरी सुपीरियर अपने सबॉर्डिनेट को पावर देता है ताकि तुम तुम्हारा वो काम, वो टास्क परफॉर्म कर सको। जबकि डेलीगेशन ऑप्शनल है, ये कंपलसरी नहीं है, ये ऑप्शनल पॉलिसी डिसीजन है। और इसको कौन देता है? इसको देता है टॉप मैनेजमेंट। ये डिसीजन कौन लेता है, इसको कौन डिवाइड करके देता है? Top management. Point number 2, freedom of action. ज़्यादा कंट्रोल होता है डेलीगेशन के ऊपर। डेलीगेशन में ज़्यादा कंट्रोल कौन किसको करता है? Superior. More control by superior, यानी सबॉर्डिनेट के ऊपर ज़्यादा कंट्रोल किसका होता है? सुपीरियर्स का होता है। Less freedom to take own decision. Delegation में ज़्यादा फ्रीडम नहीं होता किसके पास? सबॉर्डिनेट के पास। जबकि वहां पे उल्टा है decentralization में, less control over executives. Executives के ऊपर कंट्रोल कम रहेगा, उनको ज़्यादा फ्रीडम दिया रहेगा, वो अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। Point number 3, status. It is the process follow to shared task. मतलब डेलीगेशन में क्या होता है, हम प्रोसेस को शेयर कर रहे हैं, प्रोसेस कंप्लीट हो सके इसके लिए हम काम को डिवाइड कर रहे हैं। जबकि decentralization is a result of policy decision of top management. Decentralization क्यों हुआ? क्योंकि ऊपर बैठे हुए लोग चाहते हैं कि हम इनको ये पावर दे दें ताकि अपने हिसाब से काम कर सके। अब दोनों में से दायरा किसका बड़ा है, यानी नेक्स्ट पॉइंट इज स्कोप। तो डेलीगेशन का स्कोप नैरो है, decentralization का स्कोप वाइड है, क्योंकि उसमें उनको बहुत सारे पावर्स दिए गए किसको? लोअर लेवल को। जबकि यहाँ पे लिमिटेड पावर दे रहा है कौन किसको? सुपीरियर अपने सबॉर्डिनेट को। पर्पस, मकसद क्या है? डेलीगेशन क्यों दिया गया? To lessen the burden of manager. Manager अपना बोझ कम करना चाहता है, वो बहुत बिजी रहता है, तो सोचा फालतू के एक्टिविटीज, रूटीन, रूटीन एक्टिविटीज, रोज के एक्टिविटीज, नॉर्मल एक्टिविटीज में दे दूं। किसको दे दूं? सबॉर्डिनेट को। भाई आज से ये तुम देखो, ताकि मेरा टाइम बचेगा तो मैं इंपॉर्टेंट चीजों पे ध्यान दे पाऊं। जबकि decentralization क्यों दिया गया? To increase the role of subordinate. Subordinates को आगे बढ़ने का मौका मिल सके, उनको फ्रीडम दिया गया, तुम तुम्हारे हिसाब से काम करो ताकि तुम अपने स्किल्स को अपग्रेड कर सको, इससे तुम्हें भी फायदा होगा और कंपनी को भी फायदा होगा। तो ये था friends comparative view of delegation and decentralization. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स अगर आपको मेरे वीडियोस देखने हैं तो 3 ऑप्शंस हैं। पहला, डिस्क्रिप्शन चेक करें, वहाँ पे चैप्टर वाइज वीडियोस का लिंक दिया हुआ, आप जो चाहें लिंक को क्लिक करेंगे तो वीडियो ऑन हो जाएगा। दूसरा, आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, my Instagram I D is I am R O C sir. क्या होता है, जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका ट्रेलर मैं इंस्टाग्राम पे पोस्ट करता हूँ। कल को आपसे नोटिफिकेशन मिस भी होता है तो आपको Instagram से पता चल जाएगा कि आज कौन सा वीडियो अपलोड हुआ, फिर जाके आप चेक कर सकते हैं यूट्यूब पे उस वीडियो को। क्लियर है दोस्तों? इतना ही नहीं, जिनको चैप्टर वाइज वीडियोस देखने हैं तो उनके लिए कुछ लिखा हुआ है। जैसे ही आप मेरे चैनल स्टडी टिप्स पे क्लिक करेंगे तो होम पेज ओपन होगा। उस पेज पे एक वर्ड देखेगा प्लेलिस्ट, वहां पे क्लिक करना है। प्लेलिस्ट पे क्लिक करोगे ना तो चैप्टर वाइज और स्टैंडर्ड वाइज वीडियोस बने हुए हैं, chapter wise and standard wise folders बने हुए हैं, इलेवंथ के, ट्वेल्थ के, business studies के, ओसीएम के। आपको वीडियोस ज़्यादा ढूंढने में मेहनत नहीं लेनी पड़ेगी और आप नंबर वाइज वीडियोस देख सकते हो। Thank you all for your love and support.